तो आगात दोस्तों आपका इस यूटूब चनल इस वीडियो में आज मैं अन्वाक्सिंग करूँगा अन्वाक्सिंग तो हो चुका आपको मैं इस खिलोने के बारे में बताऊंगा जिसको किचन सेट बोलते हैं जैसे आप इमेज में देख रहे होंगे उसी तरह से है बस यह यह चावा लोगा परोशते हैं उसके लिए और यह भी चनी है जिसको चाय चानते हैं वह चीज चनी है पूरी चान सकते जो भी यह चीज सरसे दिख रहा है तो तीन च्छे चमत्च या करचली कह सकते हैं इसको और एक यह इस टील कहा है कचड़ा फेकने वाला यह काफी मुझारा बोलते हैं घड़ा बोल सकते लेकिन इस टील कहें ऑर यह जो कपड़ा रखे जो चनलße रहता है जिसको गेहों चानते हैं चलेन भूछते उसको पूछ आये और यह रासना लखनेवाला इसको भी बोल सकते हैं टंकियों की उसनी में भासा में धकड़ा भी दिया कुकर है जिसमें खाना बनाके रख सकते हैं इस तरह से कुछ और यहां पे एक खाना खाने वाली प्लेट बोल सकते हैं ताठी गाउं किवाज़ा में और यह प्लेट है जिसमें नास्ता करते हैं और यह मसाला रखने वाला है किजन में मसाला रखते हैं वह चीज है और इस पे यहां पर देख सकते हैं यह चूला है और यह सेलेंडर है जो काफी ठीक नहीं लगा मुझे प्लास्टिक का मटेरियल लग रहा है और यह काफी नाजुक है और यह गुर्णी इसमें से कुछ भी आलू ओली छीलते हैं जब लोगा बनाते हैं गाजरोजर का यह बहुत अच्छा दिया हुआ है और यह कफ है जिसमें चाय पीते हैं वह चीज है और एक कटोरी है इस्टीड की यह भी है ठीक है अब यह यह भी कफ रहा लेकिन इसके तो निकल गए है पैकिंग में कुछ जिस्टल बता यह यहां से इसको रख देते हैं यह मथनी है जिससे अपन माथा माथा गोलते हैं वह चीज का है यह डबबा है जिस नहाते हैं नहाने वाला पानी वाला डबबा यह भी छननी है चाय उच्छानने के लिए और यह रोटी बेलने के लिए बेलन चौकी प्लास्टिक का है थोड़ा से स्टील भी लगा हुआ है और यह कड़ाई है दोनों तरब का दिया रहा तो पैकिंग में ही साथ इसका एक चीज तूट गया है प्रैसा खराब होगे थोड़ी सी बाकी यह कड़ाई इस तरह से कि ओवराल यह सब पूरा खिलाउना हमको ऑन्लाइन मिला साड़े 300 रुपे में 50-40 रुपे डिलेवरी चार्ज लग गया है खिलाउना ठीक है बस प्राइस को ज्यादा है और माटेरियल भी ठीक है बस इसका चूला थोड़ी सी यह तो खोकला है कि तो सलेंडर और गैस चू कि अधने बाद